कक्षा सात, हिंदी व्याकरण, वाक्य विचार। व्याकरण अध्ययन के निष्कर्ष। वाक्य, उद्देश्य, विधेय। उद्देश्य का विस्तार, विधेय का विस्तार, वाक्य विश्लेषण, वाक्य विग्रह, वाक्य के प्रकार या भेद, वाक्य परिवर्तन, उपवाक्य, व्याकरण परिचय। नीचे लिखे वाक्यों को जरा ध्यान से देखिए। नताशा पढ़ने में होशियार है। प्रातःकाल ठंडी वायु चलती है। विद्यार्थी जीवन में अनुशासन बहुत ज़रूरी है। चरित्रवान लोग विश्वास के योग्य होते हैं। पुस्तकें हमारी सच्ची साथी है। ऊपर लिखी पंक्तियों में कई शब्द हैं जो परस्पर मिलकर पूरा अर्थ प्रकट कर रहे हैं। अतः ये सभी वाक्य है। पदों या शब्दों के ऐसे व्यवस्थित समूह को जिसमें पूर्ण अर्थ का बोध हो, वाक्य कहते हैं। वर्ण भाषा की मूलभूत इकाई है। वर्णों के मेल से शब्दों तथा शब्दों के मेल से वाक्य बनाए जाते हैं। भाषा मन के भावों को अभिव्यक्त करने का सशक्त माध्यम है तथा वाक्य भाषा की वह पूर्ण इकाई है जो भाव को प्रकट करने में साधन के रूप में प्रयोग की जाती है, क्योंकि पूर्ण अथवा शब्द द्वारा कोई भाषा भाव को स्पष्ट नहीं कर सकती। उदाहरण के लिए सपना, सुंदर, बनाना, चित्र, ये कुछ स्वतंत्र शब्द हैं। इनका अपना अलग-अलग अर्थ भी है, परंतु अपने स्वतंत्र रूप में सार्थक होते हुए भी ये वक्ता के भाव को स्पष्ट करने में असमर्थ है। परंतु जब वक्ता इन शब्दों को व्याकरण के नियमों के अनुसार व्यवस्थित करता है तो ये सब मिलकर एक सार्थक वाक्य की रचना करते हैं, जिससे वक्ता के कहने का भाव स्पष्ट हो जाता है। जैसे सपना सुंदर। इस प्रकार भाषा शब्दों के व्यवस्थित समूह अर्थात वाक्यों द्वारा भावों व विचारों को अभिव्यक्त। वाक्य के मुख्यतः दो अंग हैं। उद्देश्य, वाक्य का वह अंग जिसके विषय में कुछ कहा। विधेय, वाक्य के उद्देश्य के विषय में कुछ कहने वाले अंग को विधेय कहते हैं। उदाहरण के लिए नीचे रुनझुन खेल रही है, बुलबुल ने गाना गाया, माँ बाजार जा रही है, पिताजी फल खरीद रहे हैं। इन वाक्यों के उद्देश्य व विधेय इस प्रकार होंगे। उद्देश्य, विधेय। रुनझुन खेल रही है, बुलबुल ने गाना गाया, माँ बाजार जा रही है, पिताजी फल खरीद रहे हैं।
उद्देश्य का विस्तार। उद्देश्य में कर्ता मुख्य होता है। दूसरे शब्दों में कर्ता को ही उद्देश्य कहते हैं। इनमें कर्ता के विस्तार को भी सम्मिलित किया जाता है। जो शब्द कर्ता अथवा उसके उद्देश्य के साथ मिलकर या जुड़कर उसकी विशेषता बताते हैं, उन्हें उद्देश्य का विस्तार कहते हैं। जैसे, काला घोड़ा दौड़ रहा है, तुम्हारी माँ आई है, बुरा लड़का गाली देता है, हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी महान थे। इन वाक्यों में घोड़ा, माँ, लड़का तथा महात्मा गांधी उद्देश्य है तथा उनकी विशेषता प्रकट करने वाले शब्द काला, तुम्हारी, बुरा तथा हमारे राष्ट्रपिता उद्देश्य का विस्तार। विधेय का विस्तार। विधि में क्रियापद प्रमुख होता है। सकर्मक क्रियाओं में कर्म भी विधेय का ही अंश माना जाता है। कर्म तथा क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द विधेय का विस्तार कहलाते हैं। जैसे, हाथी धीरे चलता है, मोहन चबा चबा कर खाता है, बच्चे ने मेरी गेंद ले ली, राधा अपना काम कर रही है। इन वाक्यों में चलता है, खाता है, ले ली तथा रही है विधेय है तथा उसकी विशेषता प्रकट करने वाले शब्द धीरे, चबा चबा कर विधेय का विस्तार है। वाक्य तीन और चार की क्रियाएँ सकर्मक हैं, जिनमें क्रमशः गेंद व काम कर्म है तथा जिनकी विशेषता मेरी व अपना शब्दों से प्रकट होती है। अतः ये शब्द कर्म के विस्तार हैं। कर्म का विस्तार भी विधेय का ही अंश है। वाक्य विश्लेषण। वाक्य के सभी अंगों को अलग-अलग करके लिखना ही वाक्य विश्लेषण कहलाता है। सरल वाक्य का विग्रह करने के लिए निम्नलिखित पांच अंगों को छांटकर अलग लिखने का अभ्यास करना चाहिए। कर्ता, कर्म, क्रिया, पूरक, विस्तारक। वाक्य के इन पांचों अंगों का स्पष्टीकरण इस प्रकार है। कर्ता, काम करने वाला करता है, जैसे राम पढ़ता है। वाक्य में राम करता है, जो पढ़ने का काम कर रहा है। यदि किसी वाक्य में कर्ता की विशेषता बताने वाले शब्द प्रयोग में लाया गया हो तो उसे कर्ता का विस्तार कहते हैं। जैसे आदर्श विद्यार्थी समय पर पाठशाला जाते हैं। इसमें आदर्श शब्द कर्ता का विस्तार है।
कर्म, जिस पर क्रिया का फल पड़े, उसे कर्म कहते हैं। जैसे अध्यापिका छात्रों को पढ़ा रही है। वाक्यों में छात्रों को कर्म है। यदि वाक्यों में कर्म की विशेषता बताने वाले किसी शब्द का प्रयोग किया जाता है तो उसे कर्म का विस्तार कहते हैं। जैसे अध्यापिका दस छात्रों को पढ़ा रही है। वाक्य में छात्रों को तथा दस कर्म का विस्तार है। क्रिया क्रिया वाक्य का अनिवार्य अंग है। बिना क्रिया के कोई वाक्य नहीं बन सकता। कर्ता के द्वारा जो काम किया जाता है, वह क्रिया है। जैसे सपना चित्र बनाती है, वाक्य में बनाती है, क्रियापद है। यदि वाक्य में क्रिया की विशेषता बताने वाला शब्द प्रयुक्त हो तो विधि का विस्तार करते हैं। जैसे सपना चित्र धीरे धीरे बनाती है, वाक्य में बनाती क्रिया है तथा धीरे धीरे क्रिया का विस्तार। पूरक। कुछ क्रियाएँ पूर्ण अर्थ को प्रकट करने के लिए पूरक की अपेक्षा रखती है, जैसे महात्मा गांधी भारत के रिक्त स्थान है। वाक्य का अर्थ राष्ट्रपिता पूरक के बिना अधूरा है। विस्तारक, कर्ता तथा कर्म के विस्तारक तथा क्रिया के विस्तारक आदि को तो कर्ता, कर्म तथा क्रिया के विस्तारक शीर्षकों में अलग-अलग लिख दिया जाता है। किंतु विशेषण तथा क्रिया विशेषण के अतिरिक्त कुछ अन्य शब्द भी विस्तारक का कार्य करते हैं, जो न तो कर्ता का, न कर्म का और न ही क्रिया का विस्तार है। जैसे मंदिर के पुरोहित प्रातः छह बजे से कुछ भक्तजनों के साथ ईश्वर का भजन गा रहे हैं। वाक्य में मंदिर के कर्ता का विस्तार है तथा ईश्वर का कर्म का विस्तार है और प्रातः छह बजे कुछ भक्तजनों के साथ विस्तारक है। नीचे दी गई तालिका में निम्नलिखित सरल वाक्यों का विश्लेषण करते हुए वाक्यों के हिंदी अंगों का विभिन्न शीर्षकों में रख दीजिए। भीम बचपन से ही बलवान थे। आज कवि गोष्ठी में अनेक कवियों ने भाग लिया। वीर पांडवों ने महाभारत के युद्ध में अहंकारी कौरवों को हराया। राघव की माताजी माधव के लिए बाज़ार से सुंदर पोशाक लाई। वाक्य विग्रह। वाक्य के प्रकार या भेद। वाक्यों का वर्गीकरण दो आधारों से किया जाता है, रचना या स्वरूप की दृष्टि से, अर्थ की दृष्टि से, रचना की दृष्टि से। रचना या बनावट के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं, सरल या साधारण वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य।
साधारण वाक्य। जिस वाक्य में एक ही क्रिया होती है, उसे साधारण वाक्य या सरल वाक्य कहते हैं। इसमें एक उद्देश्य और एक विधि होता है। जैसे, बालक खेल रहा था। इस वाक्य में एक उद्देश्य अर्थात कर्ता और एक विधेय अर्थात क्रिया है। अतः यह साधारण या सरल वाक्य है। संयुक्त वाक्य। जिस वाक्य में साधारण तथा मिश्रित वाक्य समुच्चय बोधक शब्दों द्वारा जुड़े होते हैं, उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे बालक खेल रहा था और बालिका पढ़ रही थी। इस वाक्य में और संयोजन द्वारा दो साधारण वाक्यों को जोड़कर एक संयुक्त वाक्य बनाया गया है। संयुक्त वाक्य में प्रत्येक वाक्य अपनी स्वतंत्रता सत्ता बनाए रखता है। वे एक दूसरे पर निर्भर नहीं होते। ये वाक्य और, अथवा, या, किंतु, परंतु, इसलिए, अतः, अन्यथा आदि योजकों से जुड़े होते हैं। मिश्रित वाक्य। जिस वाक्य में एक से अधिक साधारण वाक्य इस प्रकार जुड़े होते हैं कि उनमें एक वाक्य मुख्य तथा एक या एक से अधिक वाक्य उस पर निर्भर होते हैं, उसे मिश्रित वाक्य कहते हैं। जैसे श्री कृष्ण ने जो नंद यशोदा के पुत्र थे, दुष्ट कंस का वध किया। इस वाक्य में श्री कृष्ण ने कंस का वध किया मुख्य वाक्य है तथा जो नंद यशोदा के पुत्र थे, आश्रित वाक्य है। अतः यह मिश्रित वाक्य है। वाक्य परिवर्तन। सरल वाक्य से मिश्र वाक्य बनाना। सरल वाक्य से मिश्र वाक्य बनाने के लिए सरल वाक्य से दो उपवाक्य बनाकर उन्हें जो, जब, की, क्योंकि, यदि, जिसने, जब आदि योजकों से जोड़ा जाता है, जैसे सरल वाक्य, मिश्र वाक्य। मोहन ने अपने मित्र का पुस्तकालय खरीदा। मोहन ने उस पुस्तकालय को खरीदा जो उसके मित्र का था। परिश्रमी विद्यार्थी अवश्य सफल होते हैं। जो विद्यार्थी परिश्रमी होते हैं, वो अवश्य सफल होते हैं। सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य बनाना। सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य बनाते समय सरल वाक्य के अंश को दो उपवाक्यों में बदलकर उन्हें और, अथवा, तथा, परंतु, किंतु आदि योजकों से जोड़ा जाता है। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य। तोता दीवार पर बैठकर इधर-उधर देखने लगा। तोता दीवार पर बैठ गया और इधर-उधर देखने लगा। डाकुओं ने यात्रियों को लूटने के बाद उनकी हत्या कर दी। डाकुओं ने यात्रियों को लूटा और उनकी हत्या कर दी।
संयुक्त वाक्य से मिश्र वाक्य बनाना। संयुक्त वाक्य के प्रधान उपवाक्य को मुख्य उपवाक्य बनाकर दूसरे प्रधान उपवाक्य को आश्रित उपवाक्य बना देना चाहिए। संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य। राकेश निर्धन है, लेकिन किसी की डांट फटकार नहीं सुन सकता। यद्यपि राकेश निर्धन है, फिर भी किसी की डांट फटकार को नहीं सुन सकता। वह मकान लाल पत्थर का बना है और वहाँ चार परिवार रहते हैं। जो मकान लाल पत्थर का बना है, उसमें चार परिवार रहते हैं। मिश्रित वाक्य से सरल वाक्य बनाना। मिश्रित वाक्य को सरल वाक्य में बदलते समय विशेषण उपवाक्य को विशेषण में, संज्ञा उपवाक्य को करण में तथा क्रिया विशेषण उपवाक्य को क्रिया विशेषण में बदलकर सरल वाक्य बनाया जाता है। मिश्रित वाक्य, सरल वाक्य। जो व्यक्ति ईमानदार होते हैं, सब उनका आदर करते हैं। ईमानदार व्यक्तियों का सब आदर करते हैं। जिन चोरों ने चोरी की थी, पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया। पुलिस ने चोरी करने वाले चोरों को पकड़ लिया। संयुक्त वाक्य से सरल वाक्य बनाना। संयुक्त वाक्य को सरल वाक्यों में बदलने के लिए प्रधान क्रियाओं को पूर्वकालिक क्रिया, क्रियार्थक संज्ञा में बदलकर सरल उपवाक्य बनाना चाहिए। संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य। हिंदी टीचर बीमार है, इसलिए आज स्कूल नहीं आई। बीमार होने के कारण आज हिंदी टीचर स्कूल नहीं आई। आप सोफे पर बैठ जाएँ और विश्राम करें। आप सोफे पर बैठकर विश्राम करें। अर्थ की दृष्टि से शब्द भेद। अर्थ की दृष्टि से वाक्य के आठ भेद हैं। विधि वाक्य, जिसमें किसी बात के होने का पता चले, जैसे हम पढ़ चुके हैं, हम घूमने जा रहे हैं। निषेधवाचक, जिसमें किसी बात के न होने का बोध हो, जैसे मैं कल विद्यालय नहीं गया था, उसने रुपए नहीं दिए। आज्ञावाचक, जिससे किसी तरह की आज्ञा का बोध हो, जैसे तुम पढ़ो, वह खेले। प्रश्नवाचक, जिससे किसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाने का बोध हो, जैसे तुम कहाँ जा रहे हो, तुम्हारा भाई कौन सी कक्षा में पढ़ता है। विस्मयादि बोधक, जिसमें हर्ष, शोक, आश्चर्य, घृणा, दुख आदि का बोध हो, जैसे हाय बेचारा मर गया, छी इतनी गंदगी, बाप रे बाप इतना मोटा आदमी, आह कितने सुंदर फूल। संदेहवाचक, जिससे किसी बात का संदेह प्रकट हो, जैसे उसने पाठ याद कर लिया होगा, मैंने दूध पिया होगा, शायद हम मुंबई जाएं।
इच्छावाचक, जिससे किसी प्रकार की इच्छा, आशा, शुभकामना, आशीर्वाद आदि का बोध हो, जैसे ईश्वर करे तुम सौ वर्ष जियो, तुम अपने कार्य में सफल हो, कोई पानी पिला दे। संकेतवाचक, जहाँ एक वाक्य दूसरे वाक्य की संभावना पर निर्भर हो, जैसे पानी न बरसता तो धान सूख जाता, यदि वह परिश्रम करेगा तो अवश्य प्रथम आएगा। वाक्य परिवर्तन, सत्य की जीत होती है। विधिवाचक, जो सत्य नहीं बोलता उसकी जीत नहीं होती। निषेधवाचक, सत्य बोलो जीत होगी। आज्ञावाचक, क्या सत्य से जीत होती है? प्रश्नवाचक, अरे सत्य से जीत होती है। विस्मयवाचक, शायद सत्य की ही जीत होती है। संदेहवाचक, यदि जीत चाहते तो सत्य बोलो। इच्छावाचक, सत्य बोलोगे तो जीत अवश्य होगी। संकेतवाचक। उपवाक्य, मिश्रित तथा संयुक्त वाक्य से अधिक वाक्यों के मेल से बनाते हैं। मिश्रित अथवा संयुक्त वाक्य अंग बनाने पर ये वाक्य उपवाक्य कहलाते हैं। जैसे, उसकी बड़ी इच्छा थी कि वह वकील बने। इस वाक्य में दो उपवाक्य हैं। उसकी बड़ी इच्छा थी वह वकील बने। जो व्यक्ति परिश्रम तथा सचरित्र होते हैं, सब उनका आदर करते हैं तथा वे जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। इस वाक्य में तीन उपवाक्य हैं। जो व्यक्ति परिश्रम तथा सचरित्र होते हैं, सब उनका आदर करते हैं, वे जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। उपवाक्य के भेद। उपवाक्य तीन प्रकार के होते हैं। प्रधान उपवाक्य, किसी वाक्य का जो उपवाक्य स्वतंत्र होता है, दूसरे वाक्य पर निर्भर नहीं होता, बल्कि दूसरे उपवाक्य ही उस पर निर्भर होते हैं, उसे प्रधान उपवाक्य कहते हैं। जैसे, मेरी सलाह है कि तुम विदेश चले जाओ। इस वाक्य में मेरी सलाह है प्रधान उपवाक्य है। समानाधिकरण उपवाक्य, संयुक्त वाक्य में आया दूसरा प्रधान उपवाक्य समानाधिकरण उपवाक्य कहलाता है। जैसे, पिताजी दफ्तर गए थे तथा माताजी घर पर ही है। वाक्य में दो प्रधान उपवाक्य है। पिताजी दफ्तर गए हैं, माताजी घर पर ही है। इसमें दूसरा उपवाक्य भी स्वतंत्र है। इस प्रकार संयुक्त वाक्य के एक से अधिक स्वतंत्र उपवाक्यों में एक को प्रधान उपवाक्य तथा अन्य स्वतंत्र उपवाक्यों को समानाधिकरण उपवाक्य कहते हैं। इस प्रकार माताजी घर पर ही है समानाधिकरण वाक्य है।
आश्रित उपवाक्य, जो उपवाक्य दूसरे उपवाक्य पर आश्रित रहते हैं, उन्हें आश्रित उपवाक्य कहते हैं। इनका पूरा भाव दूसरे उपवाक्य की सहायता से ही प्रकट होता है। जैसे, वह छात्र पास हो गया जो कल यहाँ आया था। इस वाक्य में दो उपवाक्य है। वह छात्र पास हो गया जो कल यहाँ आया था। दूसरा वाक्य पहले उपवाक्य के वह छात्र पद की विशेषता बता रहा है। अतः यह आश्रित उपवाक्य है। आश्रित उपवाक्य के भेद। आश्रित उपवाक्य तीन प्रकार के होते हैं। संज्ञा उपवाक्य, जो आश्रित उपवाक्य किसी दूसरे उपवाक्य की संज्ञा का काम करते हैं, संज्ञा उपवाक्य कहलाते हैं। संज्ञा उपवाक्य का प्रयोग प्रधान उपवाक्य की क्रिया के कर्म या पूरक के रूप में किया जाता है। मोहन ने कहा था कि वह कल इलाहाबाद जाएगा। इस वाक्य में वह कल इलाहाबाद जाएगा संज्ञा उपवाक्य है। ये उपवाक्य की योजक से जुड़ते हैं। विशेषण उपवाक्य, जो आश्रित उपवाक्य दूसरे उपवाक्य में आए किसी संज्ञा शब्द की विशेषता बताते हैं, विशेषण उपवाक्य कहलाते हैं। जैसे, गंगा जो गंगोत्री नामक स्थान से निकलती है, भारत की प्रसिद्ध नदी है। इस वाक्य में जो गंगोत्री नामक स्थान से निकलती है, उपवाक्य विशेषण उपवाक्य है, जो और उसके कारकीय रूपों से जुड़कर बनता है। क्रिया विशेषण उपवाक्य, जो आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया की विशेषता बताता है, उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। जैसे, यदि तुम परिश्रम करो तो अवश्य सफल होंगे। इस वाक्य में यदि तुम परिश्रम करोगे उपवाक्य सफल होंगे क्रिया की विशेषता बता रहा है। अतः यह क्रिया विशेषण उपवाक्य है। यह उपवाक्य यदि तो, ज्यों ही त्यों ही, जब जब तब तब, जहां वहां, जिधर उधर, वैसा जैसा, जितना उतना, क्योंकि यद्यपि, तथापि, ताकि योजकों के उपवाक्य को जोड़कर बनते हैं।